तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के और हिंदी का चैप्टर नंबर सिक्स पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है बिहारी के दोहे। ठीक है, ये चैप्टर एक दोहा है और इस दोहे के यानी कि इस चैप्टर के लेखक लिखने वाले कौन है, तो वो है बिहारी। बिहारी के दोहे, बिहारी के जो जो दोहा लिखे हैं उन्हीं का दोहा आप लोग को इस चैप्टर में पढ़ना है। देखिए बिहारी जो है ना वो प्रेम के कवि के नाम से प्रसिद्ध है चारों तरफ। सबसे ज़्यादा वो मतलब वो जो कविता लिखते थे और दोहा लिखते थे वो प्रेम के ऊपर लिखा करते थे, तो इसीलिए प्रेम के कवि के नाम से प्रसिद्ध है बिहारी। लेकिन इस चैप्टर में आप लोगों को जो दोहा पढ़ना है ना वो प्रेम पर भी आधारित है, भक्ति पर भी आधारित है और नीति परक पर ही पर भी आधारित है। नीति परक का मतलब होता है मतलब इंसान की नीति के बारे में भी इस चैप्टर में बताया गया है कि किस किस तरह के इंसान इस दुनिया में पाए जाते हैं। इस चैप्टर को Gaagar me sagar कहा गया है। देखिए गागर एक छोटा सा बर्तन है जिसमें पूरा सागर समाया हुआ है। बिल्कुल उसी तरह ये जो चैप्टर है एक छोटा सा दोहा है, लेकिन इस छोटे से दोहे में पूरी ज़िंदगी शामिल है, पूरी ज़िंदगी को बयान कर दिया गया, बता गया बता दिया गया इस चैप्टर में। ठीक है, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोहा है। तो चलिए हम लोग इस दोहे को समझ लेते हैं। हर एक एक लाइन को मैं आप लोगों को पढ़कर बताती हूँ और फिर मैं आप लोगों को समझाती हूँ। तो ये आप लोगों का है टेंथ क्लास के और हिंदी का बुक। चलिए तो स्टार्ट होता है। देखिए शुरू शुरू में जो है ना बिहारी लिखे हैं, मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोए, जा तन की झाई परे श्यामू हरित दोती होए। इसमें बोल रहे हैं बिहारी कि हे राधा, मेरी ज़िंदगी में जो भी बाधा है, जो भी परेशानियां हैं, उसको तुम दूर कर दो। मेरी ज़िंदगी में जो भी परेशानियां हैं उसको तुम हर दो, दूर कर दो। जिस तरह तुम्हारी परछाई को देखकर भगवान कृष्ण थे वो भी हरित हो गए थे, यानी कि वो भी प्रसन्न हो गए थे, बिल्कुल उसी तरह तुम हमारी ज़िंदगी की जो भी परेशानियां हैं उसको तुम हर दो, दूर कर दो। ठीक है, जप मालय छापे तिलक सरे ना एकू कामू, मन काचे नाचे वृथा साचे राचे रामू। इसमें बोल रहे हैं कि दिन भर जा आ, माला जपने से और लंबा सा तिलक लगा लेने से आपका काम पूरा नहीं हो जाता है। अगर मन कच्चा हो, मन में खोट हो और आपका जो मन है वो बेकार में इधर उधर घूमता हो, तो उससे मतलब आप भगवान या फिर खुदा की प्राप्ति नहीं कर सकते हो। दिन भर गुनाह करो और फिर आकर नमाज़ पढ़ना शुरू कर दो, आकर पूजा करना शुरू कर दो, तो नमाज़ पढ़ने और पूजा करने से क्या फ़ायदा जब आप दिन भर गुनाह कर रहे हैं तो। ठीक है, तो वही बोला जा रहा है कि दिन भर माला जप लेने से या फिर लंबा सा तिलक लगा लेने से आप भगवान की प्राप्ति नहीं कर सकते, खुदा की प्राप्ति नहीं कर सकते। अगर आपका मन कच्चा हो, मन में खोट हो, आपका मन झूठा हो, तो आपको मतलब नमाज पढ़ने या फिर पूजा करने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाई, सोह करे भव हनु हसे बैन कहे नटी जाई। इसमें बोल रहे हैं कि बात करने के लालच में, बतरस लालच मतलब होता है बात करने की लालच में जो है ना, लाल लाल इसमें बोला गया है कृष्ण को, भगवान कृष्ण को। तो बात करने के लालच में भगवान कृष्ण की जो मुरली है वो उनकी जो गोपियाँ है वो चुरा ले रही हैं। लुकाई मतलब होता है छिपा लेना, तो उनकी जितनी भी गोपियाँ है वो उनकी मुरली चुरा कर और रख ली है और भव से इशारा कर रही हैं कि देखो तुम्हारे तुम, तुम्हारा जो मुरली है वो मेरे पास है, लोगे आकर लो, मतलब भगवान कृष्ण को बुला रही हैं भाव से इशारा करके। और फिर वो क्या कर रही है, नटी जाइए, यानी फिर मुकर भी जा रही हैं कि नहीं मैं मुरली नहीं दूंगी, लो, और फिर मुकर भी जा रही है कि फिर मैं नहीं दूंगी, आकर ले लो। मतलब बात करने के लालच में वो मुरली चुरा ली है ताकि भगवान कृष्ण आए और वो उनसे बात कर सके, ठीक है। जब जब वह सुधि कीजिए तब तब सुधि जाही, आखुनी आँखी लगी रहे आंखें लागती नाही। देखिए कितना टफ <laughs> वर्ड का यूज़ किया गया है, बट कोई दिक्कत नहीं, आप लोगों को समझ में आएगा। देखिए बोला जा रहा है इसमें, बिहारी बोल रहे हैं कि जब जब मैं उनको याद करता हूँ ना, जब जब मैं उनको याद करता हूँ तो मेरे अंदर एक चेतना सा आ जाती है और मैं कितना भी आंखें लगाने की कोशिश करता हूँ, यानी कि नींद लाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन आंखें लागती नहीं, लेकिन नींद मुझे नहीं लगती है, ठीक है। नर की अरु नल नीर की गति एके करी जोए, जेतो नीचो हवे चले तेतो ऊंचे होए। इसमें जो है ना बिहारी बता रहे हैं, इसमें बिहारी जो है ना नर और नल को एक समान बता दिए हैं। नर यानी कि पुरुष, मेल को बोला जाता है, तो नर और नल एक समान बता है। देखते हैं नल जो है जितना ही नीचे रहता है उतना ही उसमें से तेज पानी निकलता है, उतना ही तेज पानी बहता है उसमें से। बिल्कुल उसी तरह कोई भी पुरुष जो है वो कम बोलता है, झुक कर बातें करता है, इसका मतलब मतलब उसके अंदर कुछ क्वालिटी है और वो बहुत आगे तक जाएगा, ठीक है। तो नर और नल अगर झुका हुआ है इसका मतलब वो बहुत ऊंचाई और बहुत आगे तक जाएगा, ठीक है। संगति सुमति न पाहवी परे कुमति के धंध, राखो मेली कपूर में हिंग न होत सुगंध। इसमें बोल रहे हैं बिहारी के दोहे कि अगर आपकी संगति सुमति है, यानी कि आपका जो संगत है वो अच्छे लोगों से है, जिन लोगों से आप लोगों का संगत है वो ज्ञानी है, इंटेलिजेंट है, तो बहुत अच्छा बात है। लेकिन जैसे ही आपने कुमति के धंध पकड़ लिया, यानी कि आपने बुरी संगत पकड़ ली, तो उस वक्त जो आपके अंदर बुरी आदत आएगी ना, उसको मिटाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। जिस तरह कपूर में हींग को रखकर उसको उसके सुगंध को मिटाने की कोशिश की जाती है, लेकिन फिर भी उस हींग का सुगंध नहीं मिटता। बिल्कुल उसी तरह एक बार अगर आप लोगों के अंदर बुरी आदत आ जाए तो उसको मिटाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है, ठीक है। बड़े न हूजे गुनन बिनु बिरद बड़ाई पाए, कहत धतूरे सो कनक गहनों गढ़ियो न जाए। इसमें बोल रहे हैं बिहारी के दोहे कि दुनिया में तो ढेर सारे धातु हैं, तो क्या हम उस धातु को कनक बोल सकते हैं?
क्या हम उस धातु को सोना बोल सकते हैं? बोल सकते हैं तो क्या वो धातु सोना कहलाएगा? क्या उससे जेवर बनाया जा सकता है? नहीं, सोना तो सोना होता है ना, सिर्फ सोने से ही जेवर बनाया जा सकता है। किसी भी धातु को आप सोना बोल देंगे तो क्या वो सोना कहलाएगा? नहीं, सोना का सोना ही, सोना का क्वालिटी ही अलग होता है। बिल्कुल उसी तरह जो इंसान मतलब अपने आप को बड़ा बनने की कोशिश करता है, अपने आप का गुण गिनवाता है, अपना बड़ाई छांटता है ना, तो वो अपने बड़ाई छांटने से और गुण गिनवाने से वो कोई बड़ा इंसान नहीं बन जाएगा। जो बड़ा इंसान होता है, जो बुद्धिमान होता है, जो इंटेलिजेंट होता है, उसको अपना गुण गिनाने की और अपना बड़ाई करवाने की ज़रूरत नहीं होती है। उसको खुद मतलब लोग रिस्पेक्ट करने लगते हैं, क्योंकि उसके अंदर हुनर है, काबिलियत है, जिसके वजह से उसको लोग रिस्पेक्ट करने लगते हैं। और वो खुद उसको, जो इस जिस इंसान के अंदर हुनर है, काबिलियत है, वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, उसको गुण गिनाने की ज़रूरत ही नहीं है, उसको खुद रिस्पेक्ट मिलने लगता है। ठीक है, तो ये यहाँ पर बताया गया है। दीर्घ सांस न लेहु दुख सुख साई ही न भूल, दई दई क्यों करतू है दई दई सो कबूली। इसमें बोला जा रहा है कि जब दुख का जब दुख का समय आया तो आप दीर्घ सांस क्यों ले रहे हैं? ओ my God, मेरे ज़िंदगी में इतना बड़ा दुख आन पड़ा। जब दुख आया तो इतना बड़ा सांस ले रहे हैं और सुख के लम्हे को भूल गए। इसके दुख आने से पहले जो आप सुख की ज़िंदगी बसर कर रहे थे, जो दुख आने से पहले जो आप खुशी की ज़िंदगी जी रहे थे, उसको भूल गए। अब दुख आ गया तो लंबा सांस लेने लगे कि ओ my God, मेरी ज़िंदगी में दुख आ गया। भाई थोड़े देर के लिए दुख आया, उसको झेलिए। दई दई क्यों करती हो करतू है दई दई सु कबूली। इसमें बोला जा रहा है कि दुख आने पर लोग मतलब खुदा और भगवान का नाम लेने लगते हैं कि हे भगवान, हे खुदा, मेरी ज़िंदगी में इतना ज़्यादा क्यों दुख दे दिया, मेरे ही ज़िंदगी में देना था ये, मतलब खूब खुदा का और भगवान का नाम लेने लगते हैं। तो ऐसा, और उसके बाद से दुख तो दुख, दुख में तो खुदा का नाम लेते ही हैं। कुछ लोग होते हैं जो सुख में भी खुदा का नाम लेते हैं, मतलब वो सुख जितना उनको सुख मिलता है ना उतना में वो निश्चिंत नहीं रहते और भी चाहते हैं दुख। जैसे कि मान लीजिए किसी के पास मोबाइल है तो मोबाइल में वो खुश नहीं रहेगा, उसको चाहेगा कि आईफोन मिल जाए, फिर आईफोन मिल जाएगा तो कंप्यूटर मिल जाए, बंगला मिल जाए, कार मिल जाए। मोटरसाइकिल है तो मोटरसाइकिल में निश्चिंत नहीं है, मुझको मतलब कार मिल जाता, बंगला मिल जाता। तो मतलब जितना ही ज़्यादा सुख मतलब मिलता है ना उस वो इंसान उतना ही मतलब लालच में आन पड़ता है। सुने है ना, उंगली पकड़ते पकड़ते पहुंचा पकड़ लेना, थोड़ा थोड़ा लालच करते करते पूरी तरीके से लालची बन जाना। ठीक है, किसी इंसान का थोड़ा सा सामान लेकर चखो, अच्छा लगा तो थोड़ा सा और दीजिए, थोड़ा सा और दीजिए, और मतलब देखते देखते पता चला कि उस इंसान का सारा खाना लेकर खा गए। तो ये होता है उंगली पकड़ते पकड़ते पहुंचा पकड़ना, थोड़ा थोड़ा लालच करते करते ना पूरी तरीके से लालची बन जाना। तो इस तरह नहीं करना चाहिए, दुख में हो या फिर सुख में हो, हमेशा मतलब खुदा का शुक्रिया अदा करना चाहिए, भगवान का शुक्रिया अदा करना चाहिए। जितना भी आप लोगों को सुख मिला है उतना ही में आप लोग निश्चिंत रहिए ना, उतना ही में खुश रहिए।
ठीक है। और अपने से मेहनत कीजिए, आपके अंदर वो काबिलियत हुनर होनी चाहिए, और जब आपके अंदर काबिलियत और हुनर रहेगा तो आप खुद जो है अपनी ज़िंदगी को मतलब एक खुशहाल ज़िंदगी बना सकते हैं। तो यहीं पर आप लोगों का ये जो दोहा है वो कंप्लीट होता है। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन दिखेगा आप लोगों को, यानी कि घंटी, उस पर क्लिक कीजिएगा ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, तो ऑल पर क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।